हेलो एवरीवन, नमस्कार, मैं यादवेंद्र आपका हार्दिक स्वागत करता हूं Magnet Brains Competition चैनल पर। आज हमारा जो टॉपिक है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये टॉपिक है ट्रेजरी बिल। दोस्तों हम पढ़ रहे हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया और उसके फंक्शन, और यहां पर ओपन मार्केट ऑपरेशन एक प्रोसेस है जहां पर आपको ट्रेजरी बिल के लेन देन के बारे में पढ़ना है। Reserve Bank of India treasury bill का लेन देन करता है, लेकिन आज हमें यह पढ़ना है कि ये ट्रेजरी बिल होता क्या है, what is treasury bill, ये आज हम पढ़ने वाले हैं फ्रेंड्स। तो तैयार हो जाइए, बहुत ही शानदार और बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है ट्रेजरी बिल, है ना। चलिए जानते हैं कि ट्रेजरी बिल क्या होता है। Treasury bill, a treasury bill is nothing but a promissory note. अब पहली बात ध्यान रखिए, यहां पर मैंने कहा treasury bill is nothing but a promissory note. Friends make it a point, ये गांठ बांध लीजिए कि जब भी आप ये वर्ड पढ़ें प्रोमिसरी नोट, मतलब ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिससे कि उधार लिया जाता है, है ना। उधार लेने का उपकरण, उधार लेने का इंस्ट्रूमेंट या उपकरण, सिंपल है ना। मतलब ऐसा डॉक्यूमेंट जिससे उधार लेते हैं। देखो सिंपल सी बात है, प्रॉमिस वर्ड, अगर कोई उधार ले रहा है तो वो अगर डॉक्यूमेंट बनाएगा, दस्तावेज बनाएगा, तो उसमें क्या लिखेगा कि मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि आपको पैसा इतनी तारीख को इतने इंटरेस्ट के साथ लौटा दूंगा। तो बेसिकली जब भी आपको प्रॉमिस वर्ड दिखाई दे डॉक्यूमेंट में, तो आप समझ जाइए कि उस डॉक्यूमेंट से उधार लिया जा रहा है, मतलब बोरोअर उसका यूज कर रहा है। तो treasury bill is nothing but a promissory note issued by government. अब मतलब यहां पर एक और बात समझ में आ गई कि ट्रेजरी बिल जो है वो एक प्रोमिसरी नोट है, मतलब उधार लेने का डॉक्यूमेंट है, जिसे कौन इशू करता है, गवर्नमेंट इशू करती है। क्लियर है? अच्छा, उसके बाद under discount for a specified period stated therein, मतलब ये कि उस ट्रेजरी बिल में एक टाइम पीरियड दिया होता है, उस टाइम पीरियड के लिए गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो ट्रेजरी बिल के जरिए उधार लिया जाता है। अब मैं आपके लिए थोड़ा सा और सिंपल करता हूं, थोड़ा सा और आसान करता हूं। सिंपल, ट्रेजरी बिल एक डॉक्यूमेंट है, एक दस्तावेज है जिससे कि सरकार उधार लेती। कौन सी सरकार? Central government. Treasury bill is a short term borrowing instrument by which government can borrow money. Treasury bill वह उपकरण है, वह दस्तावेज है जिससे कि सरकार उधार लेती है ना। तो ट्रेजरी बिल से कौन उधार लेता है? तो ट्रेजरी बिल से सरकार उधार लेती है, उधार लेती है, है ना। सिंपल याद रखेंगे, treasury bill is nothing but a document by which government can borrow money. Which government? Central government can borrow money. याद रखिएगा, ट्रेजरी बिल का उपयोग स्टेट गवर्नमेंट नहीं करती, it is not for state government, है ना। ट्रेजरी बिल का उपयोग स्टेट गवर्नमेंट नहीं करती। अच्छा, फिर treasury bills are money market instrument. तो आपको पता है कि बेसिकली जो पैसे का लेन देन होता है उस मार्केट को बोलते हैं फाइनेंशियल मार्केट। क्या बोलते हैं? Financial market. Financial market वो मार्केट होता है, वो फैसिलिटी होती है जहां पैसा उधार लिया जाता है और पैसा उधार दिया जाता है। A system where lenders and borrowers can fulfil their needs. उधार लेने वाले और उधार देने वाले अपनी जरूरतों को पूरा कर सकते हैं। तो फाइनेंशियल मार्केट दो तरह के होते हैं, एक होता है आपका मनी मार्केट, एक होता है मनी मार्केट और दूसरा होता है capital market. Capital market. Friends, बड़े सिंपल तरीके से और बहुत शॉर्ट में बता रहा हूं इसके बारे में, क्योंकि एक्चुअल में तो हमें पढ़ना ये है, लेकिन मैं फाइनेंशियल मार्केट आपको बता देता हूं, आपने पढ़ा भी होगा। फाइनेंशियल मार्केट जहां लेंडिंग और बोरोइंग होती है, एक बेसिक डिफरेंस ये है कि मनी मार्केट में पैसा एक साल के लिए उधार लेन देन होता है, एक साल तक का लेन देन। जो उधार लेन देन होता है वो एक साल तक का होता है मनी मार्केट में, और एक साल से ज्यादा का लेन देन होता है कैपिटल मार्केट में, मतलब कि एक वर्ष से ज्यादा, एक वर्ष से ज्यादा का लेन देन करते हैं कैपिटल मार्केट में। तो ध्यान रखिए, फाइनेंशियल मार्केट के दो हिस्से हैं, एक मनी मार्केट और कैपिटल मार्केट। मनी मार्केट मतलब हिंदी में मुद्रा बाजार, जहां एक साल तक का लेन देन होता है, और कैपिटल मार्केट जहां एक साल से ज्यादा का उधार लेन देन होता है। तो फ्रेंड्स, यहां पर हम समझ रहे थे कि basically treasury bill is a instrument of money market. ये मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, तो मतलब आपको यही समझ जाना चाहिए कि ट्रेजरी बिल अगर इस मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, इसका मतलब ये है कि ट्रेजरी बिल में मैक्सिमम एक साल तक का उधार लेन देन किया जा सकता है ट्रेजरी बिल के द्वारा ही, आप याद रखेंगे, ठीक है। So treasury bill are money market instrument to finance the short term requirement of government of India. Clear है? भारत सरकार की जो शॉर्ट टर्म की रिक्वायरमेंट है उनको पूरा करने के लिए मनी मार्केट का एक इंस्ट्रूमेंट है ट्रेजरी बिल, जिससे कि गवर्नमेंट उधार लेती है। These are discounted securities and thus are issued as a discount of face value. मतलब ये कि ट्रेजरी बिल जो है उसकी जितनी भी वैल्यू होती है, जैसे मान लीजिए कि पच्चीस हजार का ट्रेजरी बिल है, तो बेसिकली अगर वो ट्रेजरी बिल पच्चीस हजार का है तो वो डिस्काउंटेड रेट ऑफ रेट पर जो है इशू होता है, मतलब ये कि वो करीब हो सकता है कि इक्कीस हजार का बिके, है ना। हालांकि ये मैं आपको अभी समझाऊंगा, पूरा जो है एक्सप्लेन करूंगा ट्रेजरी बिल की क्या प्रोसेस है। अभी आप याद रखिए सिर्फ ये कि भैया ये जो these are the treasury bill है, ये डिस्काउंटेड सिक्योरिटी है, मतलब जो इसकी मेन वैल्यू फेस वैल्यू इस पर लिखी होती है ये उस पर नहीं बिकता, उससे कम पर बिकता है, डिस्काउंट पर बिकता है। अभी मैं उसको और एक्सप्लेन करूंगा आपको प्रॉपर डिटेल में, है ना। अच्छा, फिर उसके बाद the return of the investor, मतलब ये कि जो भी गवर्नमेंट से ये ट्रेजरी बिल खरीद रहा है, है ना, या गवर्नमेंट का ये ट्रेजरी बिल खरीद रहा है, उसे फायदा क्या है, उसे रिटर्न क्या है। तो सिंपल है कि वो जितने में खरीदता है, है ना, तो ये तो है उसने इतना इन्वेस्ट किया और बाद में जब मिलता है तो उतना मिलता है जितना कि ट्रेजरी बिल पर लिखा था। तो इक्कीस में खरीदा और बाद में मिला कितना, पच्चीस हजार, तो प्रॉफिट कितना हो गया, चार हजार का। हालांकि ये प्रॉफिट कैसे हुआ, प्रोसेस लेन देन की कैसे होती है, वो पूरा मैं समझाऊंगा। कुल मिला के इस पेज का हमारा कंक्लूजन ये है कि ट्रेजरी बिल गवर्नमेंट के लिए वह डॉक्यूमेंट है जिससे कि गवर्नमेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट एक साल तक का उधार लेन देन कर सकती है। अभी आप इस बात का ध्यान रखेंगे। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं। ट्रेजरी बिल मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, ये मैंने आपको समझा दिया। Treasury bill market refers to the market where treasury bills are bought and sold. Treasury bill market वो मार्केट है या ये टर्म वो दर्शाती है कि जहां पर ट्रेजरी बिल की खरीदारी होती है या बिक्री होती है, लेन देन होता है। ट्रेजरी बिल दो टाइप के होते हैं, एक होता है ऑर्डिनरी और रेगुलर ट्रेजरी बिल और दूसरा होता है एडहॉक ट्रेजरी बिल। तो ऑर्डिनरी ट्रेजरी बिल क्या है और एडहॉक ट्रेजरी बिल क्या है ये हम समझते हैं हमारी आने वाली स्लाइड में। देखिए सबसे पहले ऑर्डिनरी और regular treasury bill. Ordinary treasury bill are issued to the public and other financial institutions for meeting the short term financial requirement of the central government. मतलब ये कि ये जो ऑर्डिनरी ट्रेजरी बिल है ये आम आदमी को भी इशू किए जा सकते हैं, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को भी इशू किए जा सकते हैं, है ना, और ये उनके शॉर्ट टर्म मतलब एक साल तक के लेन देन को पूरा करता है। किसके? सेंट्रल गवर्नमेंट के। मतलब ये कि सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर मान लीजिए उधार चाहिए एक साल तक का, मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट को पचास करोड़, पांच करोड़, एक करोड़, दो करोड़, पचास लाख जितना भी उधार चाहिए, तो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी? ऑर्डिनरी ट्रेजरी बिल इशू करेगी। और वो ऑर्डिनरी ट्रेजरी बिल किसको इशू कर सकती है? पब्लिक को, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, वो जो सरकार को उधार दे सकते हैं। तो इससे सरकार उधार लेती है और ये पब्लिक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन सरकार को उधार देती है, और बीच में लेन देन का जो सबूत है वो क्या है? ट्रेजरी बिल, कि भैया जनता ने या वित्तीय संस्थानों ने उधार दिया है और सरकार ने उधार लिया है।
These bills are freely marketable and they can be bought and sold at any time and they have secondary market also. मतलब ये कि बेसिकली ये जो बिल है वो मुक्त रूप से मार्केट में बेचे जा सकते हैं और इनका सेकेंडरी मार्केट भी है। मतलब ये कि ये एक बार बेचे जाने के बाद दोबारा भी बेचे जा सकते हैं ट्रेजरी बिल। क्लियर है? आप सिर्फ पॉइंट सुनिए, पूरी प्रोसेस में आपको एक साथ समझाऊंगा। अभी आप ये समझिए कि ये जो ट्रेजरी बिल है, ये बिल जो है वो मार्केट में, मतलब कि जो भी ये, अ, अपना ट्रेजरी बिल का मार्केट होता है वहां पर फ्रीली ये खरीदे और बेचे जा सकते हैं और साथ में इनका सेकेंडरी मार्केट भी होता है। मतलब एक बार जो ट्रेजरी बिल बिक चुका है वो दोबारा से और भी खरीदा जा सकता है, उस पर भी हम अभी डिस्कशन करेंगे। अच्छा, एडहॉक ट्रेजरी बिल क्या होते हैं? तो ad hoc treasury bill are always issued in favour of RBI only. मतलब जैसे मैं कह रहा था कि गवर्नमेंट का जो ट्रेजरी बिल है वो नॉर्मल पब्लिक को भी इशू हो सकता है और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन को भी इशू हो सकता है, लेकिन वो ऑर्डिनरी या नॉर्मल ट्रेजरी बिल था। लेकिन ये क्या है? एडहॉक ट्रेजरी बिल, और ये और ये सिर्फ और सिर्फ किसके नाम पर इशू होता है? RBI के नाम पर इशू होता है। They are not sold through tender और ऑक्शन। मतलब ये कि एडहॉक्स की नीलामी नहीं होती है ना, ध्यान रखिएगा, नीलामी नहीं होती, ऑक्शन नहीं होता है ना। They are purchased by RBI. केवल और केवल एडहॉक ट्रेजरी बिल किसके द्वारा परचेज किया जाता है? RBI के द्वारा परचेज किया जाता है। और RBI को जब गवर्नमेंट की तरफ से ये बिल मिल जाता है तो गवर्नमेंट इस बिल के बदले RBI authorise to issue currency notes. मतलब इसके एवज में RBI जो है वो करेंसी नोट जारी कर सकती है, करेंसी इशू कर सकती है एडहॉक ट्रेजरी बिल। तो आपसे पूछेंगे ट्रेजरी बिल कितने टाइप के, तो दो टाइप के, ऑर्डिनरी ट्रेजरी बिल या रेगुलर ट्रेजरी बिल और एक ad hoc treasury bill. Ordinary treasury bill financial institutions और कॉमन पब्लिक के लिए है जो कि सरकार को उधार देते हैं, और जो एडहॉक ट्रेजरी बिल है ये सिर्फ और सिर्फ RBI के लिए है, वो गवर्नमेंट से RBI ही ये ट्रेजरी बिल परचेस कर सकता है और इसके एवज में गवर्नमेंट, सॉरी RBI जो है इसके एवज में गवर्नमेंट से ट्रेजरी बिल लेकर RBI जो है इसके बदले में नोट इशू कर सकता है। देखो करेंसी नोट अगेंस्ट देम। चलिए अब जो है थोड़ा सा आगे हम और बात करते हैं। अब ट्रेजरी बिल से मैंने अभी आपको समझाया कि मैक्सिमम कितना उधार, कितने समय तक का उधार लिया जा सकता है, तो एक वर्ष तक का लेन देन हो सकता है ट्रेजरी बिल से, एक वर्ष तक का लेन देन हो सकता है, एक वर्ष तक का उधार लेन देन हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद फिर ये जो एक साल का जो समय है ये भी तीन हिस्सों में बटा हुआ है, 91 डेज, 182 डेज एंड 364 डेज, मतलब कि इक्यानवे दिन, एक सौ बयासी दिन और तीन सौ चौंसठ दिन। अगर आपने नोट किया हो तो ये दोनों चीजें जो हैं वो बेसिकली, या दोनों ये तीनों जो टाइम पीरियड है ये डबल होते जा रहे हैं। 91 का डबल 182, 182 का डबल 364, है ना। तो ये जो है वो टाइम पीरियड है जिसके लिए लेन देन किया जा सकता है। मतलब ये कि अगर गवर्नमेंट को, सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर तीन महीने तक का उधार चाहिए तो वो 91 डेज वाला ट्रेजरी बिल इशू करेगी, जो वीकली बेसिस पर जो है इशू होता है। अच्छा, उसके बाद फिर अगर छह महीने का उधार चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट को तो 182 डेज वाला ट्रेजरी बिल इशू करेगी, और अगर एक साल तक का उधार चाहिए सेंट्रल गवर्नमेंट को <coughs> तो वो जो है वो 364 डेज वाला ट्रेजरी बिल इशू करेगी। मतलब इसमें तीन ऑप्शन होते हैं, एक साल तक मैक्सिमम होता है ट्रेजरी बिल उधार लेन देन की सुविधा इसमें, और उसमें भी तीन ऑप्शन है, आप तीन महीने का, छह महीने का और एक साल तक का लेन देन कर सकते हैं, है ना। ये जो है फोर्टनाइट बेसिस पर होता है और ये जो है वीकली बेसिस पर होता है, है ना, यहां पर लेन देन। अच्छा, और आपसे पूछा जाएगा कि ऑक्शन, ये जो ट्रेजरी बिल है ये ऑक्शन होता है, नीलामी होती है। अच्छा, एक खास बात मैं आपसे शेयर कर दूं, बेसिकली मैं शुरू से आपको समझा रहा हूं कि जो ट्रेजरी बिल है, ट्रेजरी बिल जो है ये बेसिकली इससे उधार कौन लेता है? Central government. तो भले ही ट्रेजरी बिल से सेंट्रल गवर्नमेंट उधार लेता है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट खुद ट्रेजरी बिल इशू नहीं करवाता। ट्रेजरी बिल जो है वो RBI इशू करता है, केंद्र या सेंट्रल की तरफ से, केंद्र की तरफ से RBI treasury bill इशू करता है, है ना। अब यहां पर देखिए कि ट्रेजरी बिल जो है वो कौन इशू करता है? RBI. लेकिन ट्रेजरी बिल होता किसका है? केंद्र सरकार के। ध्यान रखिए, ट्रेजरी बिल सेंट्रल गवर्नमेंट का होता है, सेंट्रल गवर्नमेंट उससे उधार लेती है, लेकिन ट्रेजरी बिल सेंट्रल गवर्नमेंट खुद इशू नहीं करती, वो RBI से करवाती है, आप याद रखिएगा। तो आपसे पूछेंगे हु इश्यूज ट्रेजरी बिल, तो आप बोलेंगे कि treasury bill is issued by RBI on behalf of central government. केंद्र सरकार की तरफ से RBI ट्रेजरी बिल जारी करता है, ठीक है। अच्छा, और ऑल्टरनेट वेडनेसडे को देखिए, यहां पर ये जो है वो ऑक्शन किए जाते हैं, नीलामी की जाती है। ऑल्टरनेट वेडनेसडे मतलब एक वेडनेसडे छोड़ के फिर दूसरा वेडनेसडे, मतलब महीने में दो वेडनेसडे आएंगे जहां पर बेसिकली ये नीलाम होते हैं, ऑक्शन होते हैं, ठीक है।
अच्छा, उसके बाद 91 days treasury bill are issued at a fixed discount rate of 4% as well as through auctions. मतलब ये कि ये 91 डेज का जो ट्रेजरी बिल है वो 4% के fixed discount rate of interest पर भी या डिस्काउंट रेट पर भी जो है इशू होता है। मतलब ये कि इतना ब्याज इस पे सेट होता है और इसका ऑक्शन या नीलामी भी की जा सकती है। जब डिमांड बढ़ रही है, डिमांड ज्यादा है, तो इसके ऊपर जाकर इसकी नीलामी करके भी जो है इसका दाम तय हो सकता है। चलिए आगे बात करते हैं। ये जो प्रैक्टिकल हम समझेंगे डायग्राम के जरिए, उससे आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। 360 days bill do not carry any fixed rate. जैसे मैंने बताया कि 91 डेज का जो ट्रेजरी बिल है उसका रेट फिक्स होता है 4% के आसपास, वैसे ही 364 दिन का जो ट्रेजरी बिल है उसका जो रेट है वो फिक्स नहीं होता। The discount rate on these bill are quoted in auction. मतलब ये कि जो रेट है वो उसका नीलामी में तय होता है। ट्रेजरी बिल का जो, आ, रेट है वो किसमें तय होता है? नीलामी में तय होता है। अच्छा, अब ये जो, आ, बाय, आ, ये जो तय होता है किसके द्वारा होता है? Participants and accepted by the authorities. मतलब जो अथॉरिटीज होती हैं उनके द्वारा ये जो है वो एक्सेप्ट किया जाता है। ठीक है, मैं आपको अब जो है बेसिकली अब ये जो रेट है वो कौन सा कहलाता है? कट ऑफ रेट। जहां पर ऑक्शन या नीलामी के जरिए रेट तय किया जाता है उसे बोलते हैं कट ऑफ रेट। जो फिक्स्ड था 91 डेज का रेट वो ट्रेजरी बिल का डिस्काउंट रेट था और ये कट ऑफ रेट कहलाता है। अब फ्रेंड्स मैं आपको जो है बेसिकली एक डायग्राम के जरिए पूरा जो है वो समझाता हूं, लेकिन उससे पहले आपको मैं बता दूं कि कौन है जो ट्रेजरी बिल का लेन देन करते हैं। तो RBI, SBI ये ट्रेजरी बिल का लेन देन करते हैं। कॉमर्शियल बैंक्स ट्रेजरी बिल खरीद सकते हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स जो है वो भी ट्रेजरी बिल खरीद सकती हैं, है ना। अच्छा, फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस लाइक एलआईसी, आईडीबीआई, हालांकि वो जो स्टेट डेवलपमेंट लोन कहलाते हैं वो, ठीक है। फिर उसके बाद आईसीआईसीआई, फिर आईएफसीआई, है ना, और उसके बाद फिर नाबार्ड, ये जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं ये भी। और उसके बाद फिर बात करें तो कॉर्पोरेट कस्टमर्स, पब्लिक भी जो है ट्रेजरी बिल का लेन देन कर सकती है। मतलब ये लोग जो हैं ये पार्टिसिपेंट्स हैं जो ट्रेजरी बिल से जो है ट्रेजरी बिल, अ, RBI से खरीदते हैं और इसके बदले उन्हें पैसा देते हैं। तो आपसे पूछा जाएगा कि who issues treasury bill on behalf of central government, तो आप बोलेंगे कि केंद्र सरकार की ओर से RBI ट्रेजरी बिल इशू करता है। और RBI से खरीदता कौन है, RBI से ट्रेजरी बिल खरीदता कौन है, तो आप बताएंगे RBI से ट्रेजरी बिल जो खरीदता है वो है भैया अपना क्या, ये RBI, SBI, commercial bank, state governments, financial institutions like LIC, IDBI, ICI, IFCI, NABARD, है ना, और ये कॉर्पोरेट कस्टमर्स, और मतलब कॉर्पोरेट कस्टमर्स मतलब कुछ प्राइवेट और बड़ी कंपनियां जिनको RBI अलाउ करता है, और पब्लिक मतलब आम जनता। पहले आपको बता दूं कि 2021 से पहले आम जनता इसमें पार्टिसिपेट नहीं करती थी, है ना। आपको बता दूं कि individual can now directly purchase treasury bill Dated securities, sovereign gold bonds, है ना, and state development loans from primary as well as secondary market thanks to RBI retail direct scheme. RBI की एक स्कीम आई, RBI रिटेल डायरेक्ट स्कीम, है ना। ये किसने लॉन्च की? तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने लॉन्च की। कब लॉन्च की? तो भैया ये 21 नवंबर 2021 को जो है ये लॉन्च हुई, 21 नवंबर 2021। अब ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2021 को ये लॉन्च हुई है रिटेल डायरेक्ट स्कीम। पहले तक पब्लिक या आम आदमी इसमें अलाउड नहीं था, अब जो है फाइनली इसमें पब्लिक अलाउड है रिटेल डायरेक्ट स्कीम की वजह से नरेंद्र मोदी ने शुरू किया है। मतलब ट्रेजरी बिल के जरिए अब आम आदमी भी जन, गवर्नमेंट को या सरकार को उधार दे सकता है। क्लियर है? अब RBI रिटेल डायरेक्ट स्कीम मैंने यहां पर आपको बता दिया है कि बेसिकली एक बार मैं आपको अच्छे से बता दूं कि ये जो इंडिविजुअल्स हैं, है ना, वो पहले बिल्कुल भी वहां ये पार्टिसिपेशन नहीं देते थे कि वो RBI से ट्रेजरी बिल खरीदे। RBI ट्रेजरी बिल इशू करता था, RBI ट्रेजरी बिल देखिए इशू करता था। ये डेटा मैं आपके लिए फिर से लेके आया हूं, जरा एक बार इसको और समझ लीजिए कि RBI जो है वो ट्रेजरी बिल इशू करता है और ट्रेजरी बिल खरीदते कौन-कौन है? तो वो खरीदने वाले हैं बैंक्स, एलआईसी, जीआईसी, ईपीएफओ, है ना, म्यूचुअल फंड्स, ये सब जो है वो क्या करते थे, ये ट्रेजरी बिल खरीद सकते हैं किससे? RBI से, है ना। और गवर्नमेंट जो है वो ट्रेजरी बिल इशू करवाती है किससे? RBI से, और RBI आगे इन्हें इशू कर देता है। ये लोग अपना पैसा RBI को देते थे, इनसे ट्रेजरी बिल ले लेते हैं और ये पैसा फिर गवर्नमेंट के पास पहुंच जाता है। गवर्नमेंट एक साल तक का उसका यूज करती है पैसे का और फिर विद प्रॉफिट पैसा जो है वो लौटा देती है। तो ये सब जो सुविधा मिली, मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया, ये डेट ये जो है आपको फिर से याद रखनी चाहिए, वो मैं आपको बता रहा हूं बेसिकली ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर 2021, 21 नवंबर 2021 जो है इस दिन प्रधानमंत्री मोदी ने जो है रिटेल डायरेक्ट स्कीम जो है वो लॉन्च की थी, आपको याद रखना है। और उसके जरिए अब इंडिविजुअल्स जो है, आम लोग भी क्या कर सकते हैं, हिस्सा ले सकते हैं मनी मार्केट में, मतलब कि RBI द्वारा ट्रेजरी बिल के ऑक्शन में या RBI के द्वारा डायरेक्ट जो है वो ट्रेजरी बिल जो है वो खरीद सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं थोड़ा सा पूरे ट्रेजरी बिल के ऑक्शन के बारे में। मैं शुरू से आपको बताता आ रहा हूं कि मैं प्रैक्टिकली आपको पूरा समझाऊंगा।
कि अब प्रैक्टिकली आप देखिए कि जो ट्रेजरी बिल का लेन देन है वो कैसे होता है, बड़े इत्मीनान से समझिए जरा बैठ के। फ्रेंड्स, सबसे पहली बात कि सेंट्रल गवर्नमेंट को उधार चाहिए, है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट को उधार चाहिए। अच्छा, सेंट्रल गवर्नमेंट ने इसके लिए किससे बोला कि RBI से कि हमें उधार चाहिए, है ना। और इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट RBI को अथॉरिटी देता है कि आप हमारे ट्रेजरी बिल आगे इशू करके पैसा जुटा सकते हो। तो बेसिकली ट्रेजरी बिल होते किसके? सेंट्रल गवर्नमेंट के, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के होते हैं, लेकिन उनकी तरफ से इशू कौन करता है? RBI. अब RBI क्या करता है, उन treasury bills को आगे बेचता है। Is that clear? अब जब वो ट्रेजरी बिल को आगे बेचता है तो कहां बेचता है? तो भैया ये इन ऑर्गेनाइजेशंस को बेचता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, जैसे कि मान लीजिए banks, LIC, GIC, EPFO, mutual fund, some private companies. Mutual fund वो है जहां पर हम शेयर मार्केट से में पैसा लगा सकते हैं, जिनके द्वारा ईपीएफओ हमारा प्रोविडेंट फंड जहां जमा होता है, bank, LIC, GIC, LIC life insurance company, GIC general insurance company, ये सब पैसे वाली पार्टी है। गवर्नमेंट को उधार चाहिए और गवर्नमेंट उधार इनसे ले सकती है, लेकिन इनके बीच में मीडियम का काम, माध्यम का काम कौन करता है? RBI. गवर्नमेंट ट्रेजरी बिल के मामले में गवर्नमेंट और ऑर्गेनाइजेशन, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के बीच में जो है माध्यम का काम कौन कर रहा है? RBI कर रहा है। हालांकि इसमें आम पब्लिक भी शामिल है आजकल तो, ठीक है। अच्छा, अब हुआ क्या कि जैसे मान लीजिए सपोज ये डॉक्यूमेंट है, क्लियर है। अब ये जो डॉक्यूमेंट है ये है ट्रेजरी बिल। ये ट्रेजरी बिल जो डॉक्यूमेंट है ये ध्यान रखिएगा पच्चीस हजार रुपए का कम से कम मिलता है। आपसे एग्जाम में पूछा जाए रियली कि ट्रेजरी बिल कम से कम कितने अमाउंट का मिल जाता है, तो treasury bills are available in the minimum denomination of twenty five thousand and its multiples. मतलब ये कि पच्चीस हजार, पचास हजार, एक लाख, दो लाख, पांच लाख, दस लाख, मतलब ये कि कितने का भी मिल जाता है, लेकिन पच्चीस हजार का गुणांक होना चाहिए, पच्चीस हजार का मल्टीपल। मतलब आप चाहें कि सेवेंटी फोर थाउजेंड का ट्रेजरी बिल आपको मिल जाए तो नहीं मिलेगा। हाँ, एक लाख का, पांच लाख का, पचास लाख का ट्रेजरी बिल मिल सकता है, क्योंकि वो पच्चीस हजार का जो है वो मल्टीपल होता है। तो ट्रेजरी बिल का जो है पच्चीस हजार का ट्रेजरी बिल ये बिक रहा है मान लीजिए, है ना। RBI ऑक्शन कर रहा है, यहां पर मैंने लिख दिया क्या, RBI जो है नीलामी कर रहा है। अब RBI नीलामी कर रहा है और नीलामी जो कर रहा है तो किसकी कर रहा है? ट्रेजरी बिल की।
अच्छा, ये बेसिकली ओपन मार्केट ऑपरेशन की प्रोसेस है, अगला वीडियो में पूरा इसी पर लेके आऊंगा, लेकिन फिलहाल पहले अभी हमें समझना क्या है ट्रेजरी बिल क्या होता है। तो ट्रेजरी बिल एक दस्तावेज है और ये दस्तावेज जो है वो कौन इशू करता है? RBI है। तो ये केंद्र सरकार का, केंद्र सरकार का है, लेकिन इशू कौन करता है इसे? RBI है ना, RBI से इशू करता है। अब ये जो ट्रेजरी बिल है पच्चीस हजार रुपए का, ये नीलाम हो रहा है, है ना। RBI ने कहा कि साहब हम नीलाम कर रहे हैं पच्चीस हजार रुपए का ट्रेजरी बिल, आप लोगों को खरीदना है तो खरीद लो। अब लेकिन ये लोग क्यों खरीदेंगे ट्रेजरी बिल भैया? तो आपको बता दूं कि ट्रेजरी बिल जो है वो रिस्क फ्री इंस्ट्रूमेंट है। इसका पहला फायदा क्या है कि ये टोटली रिस्क फ्री है। क्या है ये? टोटली रिस्क फ्री इंस्ट्रूमेंट है, मतलब जोखिम नहीं है इसमें, मतलब हर हाल में इनको इनका पैसा मिलेगा, ऊपर से फायदा भी मिलेगा, ये तय बात है, है ना। अच्छा, फिर उसके बाद ट्रेजरी बिल जो है वो मिलता कितने का है ये भी मैंने आपको बता के रखा है, तो पच्चीस हजार रुपए या उसके मल्टीपल्स में मिलता है। अच्छा, उसके बाद फिर बात करें तो कितने टाइम पीरियड के लिए मिलता है, तो इसमें अवेलेबल होता है टाइम पीरियड 91 डेज, 182 डेज और 364 डेज। मान लीजिए कि ये जो ट्रेजरी बिल नीलाम हो रहा है ये एक सौ बयासी दिन का है, मतलब फॉर सिक्स मंथ्स। मतलब अब ये सारी संस्थाएं जानती हैं कि RBI ट्रेजरी बिल नीलाम कर रहा है और वो ट्रेजरी बिल जो है वो छह महीने का है, सिक्स मंथ्स वाला ट्रेजरी बिल है, और उस वो कीमत कितनी है उसकी? पच्चीस हजार। ये उस पर छपी हुई है, उस पर लिखी हुई है। तो जो ट्रेजरी बिल पर वैल्यू लिखी होती है फ्रेंड्स, उसे कहा जाता है फेस वैल्यू। क्या कहा जाता है? Face value. और अब जब ये फेस वैल्यू है, लेकिन जब बोली शुरू होती है तो वो मैं आपको बताता हूं क्या होता है। जब बोली शुरू होती है तो RBI बोली लगा जो है ऑक्शन कर रहा है, नीलामी कर रहा है, है ना। आपको तो पता है किसी भी प्रोडक्ट की जब नीलामी होती है तो पहले उसका बेस प्राइस सेट होता है, है ना। जैसे कि अगर किसी बड़े आदमी का बंगला बिक रहा है, नीलाम हो रहा है, बहुत सारे लोग नीलामी में खरीदे खड़े हुए हैं, है ना। गोवा में बंगला है, बीच के सामने है, है ना, सी फेसिंग है। अब वो बंगले की बोली कहां से शुरू करें? तो क्या हम दस रुपए से कर सकते हैं बंगले की बोली शुरू? नहीं ना। हम वो बंगलों की बोली जो है वो कहां से शुरू करेंगे? हम मिनिमम जो मार्केट प्राइस हमें चाहिए जो है उस पर हम सेट करेंगे। जैसे मुझे अगर मान लीजिए उस बंगले की कीमत लगती है कि भैया वो 25 करोड़ का है, 25 करोड़ का है, तो मैं क्या करूंगा कि उसकी बेस प्राइस सेट कर दूंगा पच्चीस करोड़, 25 करोड़। अब उसके बाद जो लोग नीलामी में उसे खरीद रहे हैं, अब ये उन पे डिपेंड करता है उन्हें उस बंगले की कितनी जरूरत है, वो उन्हें कितना अट्रैक्ट कर रहा है, वो कंपटीशन में कितनी ज्यादा कीमत देके उसे खरीद सकते हैं। तो 25 करोड़ के ऊपर जितना बोली लगेगी फिर वो मेरा फायदा है, लेकिन मैं बेस प्राइस सेट कर दूंगा 25 करोड़ की, मैं इतना तो कम से कम चाहता ही हूं। तो यहां पर भी जो है RBI क्या करता है, जब ये नीलामी करता है, ये ऑक्शन करवाता है, जब ये नीलामी या ऑक्शन करवाता है तो वो यहां पर बेस प्राइस फिक्स कर देता है। अब जो मान लीजिए बेस प्राइस जो है इसका फिक्स हुआ, बेस प्राइस, वो बेस प्राइस फिक्स हुआ मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार। अब बीस हजार इसका बेस प्राइस फिक्स हुआ, मतलब इस पर बोली शुरू होगी। बैंक ने बोली लगाई ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड, एलआईसी ने बोली लगाई कि नहीं भैया हम जो है इसके लिए ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड को देने को तैयार है। ये ऑनलाइन इसने बोली लगाई कि हम पूरे इक्कीस हजार देने को तैयार है। फिर एक प्राइवेट कंपनी जो बड़ी प्राइवेट कंपनी है उसने बोली लगाई कि हम जो है इसके पूरे बाईस हजार देने को तैयार है। अब इसके बाद कोई वो जो है बोली नहीं बढ़ा रहा है। मैक्सिमम बोली जो लगाई है वो किसने लगाई है, तो वो एलआईसी ने लगाई है ट्वेंटी टू थाउजेंड, बाईस हजार। अब इसकी बोली कितनी लगी, बाईस हजार। तो फाइनल जो बोली है, बिड है, वो कितनी हुई है, ट्वेंटी टू थाउजेंड। अब ट्वेंटी टू थाउजेंड से ज्यादा बोली किसी ने बढ़ाई नहीं, क्योंकि पता है कि जब छह महीने पूरे हो जाएंगे, आज एलआईसी की बोली है बाईस हजार, वो ट्रेजरी बिल खरीद रहा है बाईस हजार में, उसे मिल गया। अब जब छह महीने पूरे हो जाएंगे तो ये जो ट्रेजरी बिल है एलआईसी को मिल रहा है, एलआईसी ये ट्रेजरी बिल RBI को लौटाएगा और RBI इसके बदले में पूरा पच्चीस हजार लौटाएगा। अभी कितने में खरीद रहा है एलआईसी, बाईस हजार में, है ना। बाईस हजार किसको दे दिए, इनको दे दिए ट्वेंटी टू थाउजेंड यहां से पहुंचा दिए एलआईसी ने, और बदले में इनके पास क्या आ गया, ट्रेजरी बिल आ गया। अब जब छह महीना पूरा हो जाएगा वन एटी टू डेज, तो ट्रेजरी बिल लौटाएंगे और RBI इसके बदले कितना पैसा देगा, RBI इसके बदले बेसिकली ट्वेंटी फाइव थाउजेंड देगा। Is that clear? तो हमने दिया कितना था भैया, ये दिया कितना था, बाईस हजार। Is that clear? और हमें मिला कितना, पच्चीस हजार, है ना, मिल गया पच्चीस हजार। तो अब ये पच्चीस हजार मिल गया तो फायदा कितना हुआ एलआईसी को, तीन हजार का फायदा हुआ, थ्री थाउजेंड का फायदा हुआ। तो ये तीन हजार रुपए जो है वो क्या कहलाएगा, प्रॉफिट। किसका, इनका, जिन्होंने ट्रेजरी बिल खरीदा था गवर्नमेंट से छह महीने के लिए, है ना। गवर्नमेंट को छह महीने के लिए उधार मिल गया, गवर्नमेंट ने खूब बाईस हजार रुपए यूज किया, उसके बाद पच्चीस हजार रुपए लौटा दिया, है ना। तो अब एलआईसी ने ट्रेजरी बिल खरीदा था किस पे, बाईस हजार पे। तो ये जो वैल्यू है ये कहलाती है फ्रेंड्स, याद रख लीजिए, ट्रेजरी बिल की डिस्काउंटेड वैल्यू, डिस्काउंटेड वैल्यू।
RBI issues treasury bill on discounted value, है ना। RBI जो ट्रेजरी बिल है वो डिस्काउंटेड वैल्यू पर जो है वो इशू करता है। मतलब ये कि ट्रेजरी बिल पर जो वैल्यू लिखी है वो उसकी फेस वैल्यू कहलाती है। जैसे मान लीजिए दो हजार रुपए के नोट पर क्या लिखा हुआ है, दो हजार रुपए लिखा हुआ है ना, तो ये जो दो हजार रुपए लिखा है ये इसकी कैसी वैल्यू है, फेस वैल्यू है, ठीक है। अब जब बोली लगी और बोली लगी तो फाइनल जो बेस प्राइस जो है वो जो तय किया था RBI ने कि बीस हजार से बोली शुरू होगी और बोली बढ़ते बढ़ते बाईस तक पहुंची और एलआईसी को बाईस हजार में ये ट्रेजरी बिल मिल गया, तो ये वैल्यू कौन सी वैल्यू कहलाई, डिस्काउंटेड वैल्यू। ये है फेस वैल्यू और ये है डिस्काउंटेड वैल्यू। तो अब आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि RBI ट्रेजरी बिल कौन सी वैल्यू पर इशू करता है, तो एलआईसी को कौन सी वैल्यू पर इशू किया, डिस्काउंटेड वैल्यू पर। अब लेकिन जब एलआईसी वापस ट्रेजरी बिल इन्हें करेगा और इसके बदले में क्या लेगा, पच्चीस हजार, ये कौन सी वैल्यू है, फेस वैल्यू है। इसका मतलब यह है कि RBI जब ट्रेजरी बिल जारी करता है, किसी को देता है, तो उससे कौन सी वैल्यू लेता है, डिस्काउंटेड वैल्यू लेता है। RBI issues treasury bill on discounted value और, और डिस्काउंटेड वैल्यू ले लेता है, ये डिस्काउंटेड वैल्यू है ना बाईस हजार, ये ले ली उसने और बदले में क्या दे दिया, ट्रेजरी बिल। लेकिन जब छह महीने हो जाएंगे और ट्रेजरी बिल वापस इनके पास पहुंचेगा, है ना, तो फिर जब वो RBI लौटाता है पैसा तो कितने लौटाता है, पच्चीस हजार। और ये कौन सी वैल्यू है, फेस वैल्यू। क्लियर है? तो कंक्लूजन ये निकल के आता है कि RBI issues treasury bill on discounted value and redeemed at face value. मतलब RBI treasury bill discounted value पर बेचता है और फिर फेस वैल्यू जो है वापस लौटाता है छह महीने के बाद या टाइम पीरियड पूरा होने के बाद। तो अब आपसे पूछा जाएगा कि प्रॉफिट ऑन ट्रेजरी बिल क्या कहलाता है, तो भैया सिंपल सी बात है, फेस वैल्यू कितनी है, पच्चीस हजार, डिस्काउंटेड वैल्यू कितनी है, बाईस हजार, है ना। मतलब एलआईसी ने इसमें खरीदा और एलआईसी को बाद में मिलेगा कितना, पच्चीस हजार, बचा कितना, थ्री थाउजेंड। तो भैया difference between face value of treasury bill and discounted value is called profit on treasury bill, profit on treasury bill. Clear है, ध्यान रखेंगे। तो अब भैया सिंपल सी बात आपको समझ में आई कि सेंट्रल गवर्नमेंट को चाहिए था उधार, उसने ट्रेजरी बिल किससे इशू करवाया, RBI से। RBI ने ट्रेजरी बिल नीलाम किया कहां पर, यहां इन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को। और जब इन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ट्रेजरी बिल नीलाम किया तो भैया ट्रेजरी बिल की जो वैल्यू थी या जो फेस वैल्यू थी जो उस पर छपी थी वो कितनी थी? पच्चीस हजार। पच्चीस हजार का ट्रेजरी बिल था, उसका बेस प्राइस सेट हुआ बीस हजार। अब बीस हजार से बोली लगना शुरू हुई, बढ़ते बढ़ते बाईस हजार पहुंची। उसके बाद किसी ने बोली नहीं बढ़ाई। क्यों? क्योंकि मान लो अगर इसके तेईस हजार बोली लग जाती तो प्रॉफिट तो यहां तीन हजार नहीं रहता, फिर वो जो है वो क्या हो जाता, कम हो जाता। यहां तेईस हजार बोली लगती तो प्रॉफिट दो हजार बचता। तो अब कोई भी प्रॉफिट के साथ सेक्रीफाइस करने को नहीं चाहता, इसलिए इसके बाद किसी ने बोली नहीं बढ़ाई, बाईस हजार में ट्रेजरी बिल बिक गया। और जब बाईस हजार में ट्रेजरी बिल बिक गया भाई साहब, तो फाइनली जो है अब जो है एलआईसी के पास ट्रेजरी बिल आ गया, बाईस हजार RBI के पास पहुंच गए। RBI ने छह महीने के लिए गवर्नमेंट को दे दिए। अब गवर्नमेंट छह महीने के बाद वो पैसा RBI को लौटाएगी, लेकिन विद प्रॉफिट, मतलब कितना, पच्चीस हजार पूरा लौटाएगी, क्योंकि ट्रेजरी बिल की वैल्यू कितनी थी, पच्चीस हजार। तो बाईस हजार यूज किया छह महीने के लिए, उसमें तीन हजार और जोड़े, टोटल पच्चीस हजार लौटाया किसको, यहां एलआईसी को। तो इसके बिहाफ पे कितना फायदा हो गया, तीन हजार का फायदा हो गया। ये कहलाता है profit on treasury bill. Clear है? उधार लेन देन एकदम पक्का हो गया है ना। तो आपसे अगर पूछा जाए कि भैया ट्रेजरी बिल जो है वो कौन इशू करता है, तो RBI इशू करता है। किस प्रोसेस से? नीलामी, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं ऑक्शन। ठीक है। अच्छा, फिर ट्रेजरी बिल के कितने टाइम पीरियड होते हैं? 91 डेज, 182 डेज और 364 डेज। फिर आपसे कोई पूछेगा कि ट्रेजरी बिल कम से कम कितनी कीमत का अवेलेबल है, पच्चीस हजार का अवेलेबल है। फिर आपसे कोई पूछेगा कि भैया ट्रेजरी बिल जो है उसका फायदा क्या होता है, तो आप बोलोगे डिस्काउंटेड वैल्यू और फेस वैल्यू के बीच जो डिफरेंस है वही जो है ट्रेजरी बिल का प्रॉफिट कहलाता है। अच्छा, लेकिन ट्रेजरी बिल में ऐसा क्या खास है कि ये सारी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, ये लोग, ये आम आदमी, ये कंपनियां, ये बैंक, ये LIC, GIC, EPFO, mutual fund, ये सब के सब हर हाल में ट्रेजरी बिल खरीदना चाहते हैं। क्यों जरूरी है? तो भैया ट्रेजरी बिल में क्या खास है? तो भैया ट्रेजरी बिल जो है वो रिस्क फ्री इंस्ट्रूमेंट है, जीरो रिस्क इंस्ट्रूमेंट है। मतलब ये कि ये इन लोगों को पता है कि ट्रेजरी बिल है किसका, सेंट्रल गवर्नमेंट का, और चाहे कुछ भी हो जाए गवर्नमेंट पैसा लौटाएगी। मतलब ये सीधा सीधा इन बैंकों का, इन ऑर्गेनाइजेशंस का रिस्क फ्री इन्वेस्टमेंट हो जाता है, जोखिमपूर्ण निवेश हो जाता है ट्रेजरी बिल में एक साल के लिए, है ना। ये इससे कमा लेते हैं। और दूसरी बात ये कि आपने सुना होगा बैंक के बारे में पढ़ते समय, है ना, मॉनेटरी पॉलिसी के वीडियो में, कि बैंकों को अपने पास एसएलआर जमा करके रखना जरूरी है। सबने सुना होगा, सुना है कि नहीं सुना है? एसएलआर, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। बैंकों के पास एक दिन में जितना भी डिपॉजिट आता है उसका एक सर्टेन परसेंट, फॉर एग्जांपल 18% जो है वो बैंक अपने पास ही जमा करके रख लेते। किस किस फॉर्म में? कैश गोल्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटी। ये पढ़ा है ना आपने, कैश, गोल्ड और गवर्नमेंट सिक्योरिटी। बैंक के पास एक दिन में जितना भी पैसा आता है, डिपॉजिट आता है अकाउंट्स में, उसका 18% बैंक अपने पास ही रिजर्व करके रख लेता है, जमा करके, आरक्षित करके रख लेता है, उसका यूज नहीं करता। लेकिन वो जमा किस फॉर्म में करता है? कैश के रूप में, गोल्ड के रूप में और गवर्नमेंट सिक्योरिटी। और गवर्नमेंट सिक्योरिटी क्या है? यही ट्रेजरी बिल। तो मतलब यह कि अगर एक हजार रुपए बैंक में एक दिन में आया है तो उसका 18% बैंक को अपने पास रिजर्व करना है। 1000 का 18% कितना हो गया भैया? 180 रुपए। 180 रुपए एसएलआर जमा करना है। लेकिन 180 रुपए में से भैया वो क्या करता है? 60 रुपए का कैश रख लेता है, 60 रुपए का गोल्ड रख लेता है, 60 रुपए का कैश, 60 रुपए का गोल्ड और 60 रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी। ये मैं एग्जांपल बता रहा हूं आपको। तो ये जो 60 रुपए है इसका कैश, ये गोल्ड और ये 60 रुपए की गवर्नमेंट सिक्योरिटी। गवर्नमेंट सिक्योरिटी मतलब ट्रेजरी बिल। तो फॉर एग्जांपल वन थर्ड जो है उसको हर दिन के डिपॉजिट का जो भी पैसा आता है वन थर्ड पैसे से उसे क्या खरीदने पड़ते हैं? Treasury bill. इसलिए भी बैंक हर हाल में नीलामी में ट्रेजरी बिल खरीदना चाहते हैं। और दूसरी बात, ट्रेजरी बिल जो है वो नीलामी में कब मिलते हैं? हर ऑल्टरनेट फ्राइडे को। मतलब ये कि RBI ट्रेजरी बिल का ऑक्शन या नीलामी कब आयोजित करता है? तो RBI ट्रेजरी बिल का ऑक्शन या नीलामी जो है वो हर फ्राइडे को आयोजित करता है। मैं अगर आपको दिखाना चाहूं तो दिखा सकता हूं। अभी जो है मैंने आपको बताया था, ये देखिए ट्रेजरी बिल 91, 182 डेज और 364 डेज के लिए इशू होता है और ऑल्टरनेट वेडनेसडे को नीलाम होता है। अब आपको सारा कुछ जो है वो क्लियर क्लियर समझ में आएगा, है ना। फिर इसके बाद बात करें तो यहां पर मैंने बताया कि ट्रेजरी बिल जो है वो बेसिकली दो तरह के होते हैं, ऑर्डिनरी ट्रेजरी बिल और ad hoc. Ad hoc treasury bill मैंने बताया जिनकी नीलामी नहीं होती, गवर्नमेंट से सीधा सिर्फ RBI के पास रहते हैं और RBI उनके बदले में नोट इशू कर सकती है, इनकी नीलामी नहीं होती। हमने नीलामी जो पढ़ी है ट्रेजरी बिल की वो किसकी पढ़ी है? ऑर्डिनरी और रेगुलर ट्रेजरी बिल की पढ़ी है। Is that clear? तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि ये जो है वो आपको समझ आया होगा। Is that clear? अब देखिए यहां पर ये मैंने पूरा डिस्कशन आपको समझाया है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें या वीडियो को बार-बार आप जो है रिवाइंड करके भी देख सकते हैं। चलिए अब हम जो है आगे बढ़ते हैं अपने अगले गंतव्य की तरफ, और हमारा गंतव्य ये है कि भाई अगर आप ये वीडियोस देखना चाहते हैं या किसी से शेयर करना चाहते हैं तो आपको बस बताना इतना है कि magnet brains dot com जो है वो एक वेबसाइट है जहां पर आप जब जाएंगे, वेबसाइट ओपन करेंगे वेब पेज पर, तो यहां पर आपको सारे एग्जाम्स की लिंक दिखेंगी जहां आप बैंकिंग और Insurance पर क्लिक कर सकते हैं और वहां पर इस तरह से जो है वो कोर्सेज ओपन हो जाएंगे सब्जेक्ट के लिए। देखिए रीजनिंग है ना, आप देख सकते हैं क्रैश कोर्स 40 डेज का चल रहा है यहां पर IBPS RRB पीओ के लिए, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, बैंकिंग और financial awareness चल रही है, ठीक है। जब क्लिक करेंगे आप इस तरह से यहां पर टैब पर देखिए, यहां पर आपने बैंक और Insurance पे क्लिक किया, ये ओपन हुआ। आप वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से यहां ये आपका पूरा सिलेबस ये ओपन हो जाएगा। चैप्टर वाइज मैं आपको यहां पर पढ़ा रहा हूं। ये कितने लेक्चर्स हैं, पहले चैप्टर में 5 हैं, फिर 8 हैं, फिर 2 लेक्चर हैं, फिर 5 लेक्चर हैं। तो इस तरह से ये लेक्चर्स भी आपको दिखेंगे और इस जब आप इन पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह का वीडियो ओपन होगा और आप पढ़ सकते हैं। मतलब कुल मिला के सब्जेक्ट जो है कोई भी हो, आप फ्री क्वालिटी एजुकेशन हमसे प्राप्त कर सकते हैं। We are Magnet Brains, we are dedicated to your selection, क्योंकि आपका सिलेक्शन हमारा सेटिस्फेक्शन। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए फिलहाल इतना ही और उम्मीद है कि आप इसको लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे। जय हिंद।